अब मैं आप लोगों को microwave oven के बारे में बताती हूँ। Microwave oven में किस तरह से आप केक को बेक कर सकते हो। अब देखिएगा, आजकल हर सभी के घर पे microwave oven होता है। Microwave oven पे एक चीज़ कॉमन रहता है जिस पे बेकिंग होती है, वो होता है कन्वेक्शन मोड। अब कोई भी microwave oven उठा के देखिए, उस पर कन्वेक्शन मोड लिखा रहेगा कहीं ना कहीं पे, या फिर नहीं तो ओवन लिखा होगा। इन दोनों में से कोई एक मोड लिखा रहेगा जिस पे खास तौर पे बेकिंग होती है। मैंने आपको O T जी एक्सप्लेन किया। O T जी में आपने देखा होगा कि हर एक एक चीज़ के लिए हम लोग अलग अलग फंक्शन यूज़ करते हैं, लेकिन microwave oven में ऐसा नहीं है। Microwave oven में चाहे आपको ब्रेड बनाना हो, कुकीज़ बनाना हो, केक बनाना हो, किसी भी चीज़ को आपको बेक करना हो, उसके लिए आपको कन्वेक्शन या फिर नहीं तो ओवन वाला मोड जो है वो चूज़ करना है। क्लियर है? तो यहाँ पे आप देखो कन्वेक्शन लिखा हुआ है। सबसे पहले क्या करोगे, कन्वेक्शन पे क्लिक करोगे। क्लियर है? तो कन्वेक्शन पे यहाँ पे जैसे क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली वन ये वन एटी ले लिया है। ठीक है, अगर आपको टेम्परेचर एडजस्ट करना हो तो यहाँ पे आप नॉब की मदद से टेम्परेचर एडजस्ट कर सकते हो। क्लियर है? तो पहले हमने क्या किया, कन्वेक्शन दबाया, वन एटी पे टेम्परेचर सेट किया। अब हम यहाँ पे स्टार्ट बटन दबाएंगे। स्टार्ट बटन दबाए, ज़ीरो हो गया। उसके बाद अब आप दोगे टाइम। टाइम आपको कितना देर के लिए प्री हीट पे लगाना है, तो यहाँ पे हमने इसे दस मिनट के लिए रखा और यहाँ पे आप स्टार्ट बटन दबा दीजिए। तो यहाँ पे क्या होगा कि ये प्रीहीट होना शुरू हो जाएगा। ओके, तो अब ये दस मिनट में प्रीहीट हो चुका है। अब हमने इसमें क्या करना है, आपका जो भी तैयार किया हुआ बैटर होगा उसे आपको अंदर डालना है। ठीक है, और एक चीज़ मैं यहाँ पे आपको बता रही हूँ, जब भी हम microwave oven ख़रीदते हैं हमको इसमें दो इस तरह का स्टैंड मिलता है, एक बड़ा एक छोटा। तो केक जब भी हम बनाते हैं हमेशा ये जो छोटा वाला स्टैंड होता है ये यूज़ होता है। क्लियर है? ये छोटा वाला स्टैंड रखिएगा, या नहीं तो सेम आपका बड़ा या छोटा जो भी स्टैंड मिले, बस स्टैंड रखने के बाद आप यहाँ पे नाप के देखिएगा कि आपको हाइट जो है वो एक हाथ का आपको मिलना चाहिए। ये आप देखिए ऊपर से आपका यहाँ पे जो है एक बित्ते का डिस्टेंस है, तो उस हिसाब से आप नाप के अपना जो स्टैंड है वो यूज़ करिएगा। ठीक है, वैसे microwave oven में आप कोशिश करिएगा कि जो छोटा वाला स्टैंड होता है वो आपको यूज़ करना हो। तो यहाँ पे अब हमने स्टैंड रख दिया। अब ये दस मिनट प्रीहीट हो चुका है। अब इसमें आपका जो भी तैयार किया हुआ बैटर है इसके ऊपर आप रखिए। अच्छा, और एक चीज़, अगर आपको अगर आप स्टैंड रखने के बाद आपको लगे कि आपका ये हाइट बहुत कम है, ऐसे अगर आप हाथ रख रहे हो तो हाथ से आपका ऊपर वाला कॉइल टच हो रहा है, तो आप क्या करिएगा, स्टैंड का यूज़ मत करिएगा। स्टैंड निकाल के आप सिर्फ और सिर्फ आपका जो केक टिन है उसे आप इस प्लेट के ऊपर रखिएगा। ठीक है, अभी क्योंकि मेरा जो microwave oven है वो बड़े साइज़ का है तो मैं यहाँ पे इसे स्टैंड के ऊपर रख रही हूँ।
और देखिए यहाँ पे मैं केक टिन रखने के बाद भी यहाँ पे आप देखिए एक हाथ का मुझे गैप मिल रहा है, मतलब कि ये जो है ये परफेक्ट है। अगर आपको इतना गैप ना मिले तो आप यहाँ पे इसका स्टैंड आप निकाल सकते हो। क्लियर है? तो अब हमारा ये दस मिनट प्रीहीट हो चुका है। अब मैं केक का बैटर डालूंगी। केक का बैटर रखने के बाद अब फिर से आपको कन्वेक्शन पे आना है, वन एटी सिलेक्ट करना है। उसके बाद स्टार्ट बटन पे जाना है, फिर आपको टाइम देना है। टाइम हमको कितना देर बेक करना है इसे, थर्टी मिनट, तीस मिनट दिए और इसे आप स्टार्ट पे लगा के छोड़ दीजिए। तो तीस मिनट के बाद आप देखिएगा आपका केक बेक होकर रेडी हो जाएगा। ओके, तो अब ये थर्टी मिनट पूरा हो चुका है। थर्टी मिनट बाद अब आप डोर खोल के देखिए, ये आप देखिए अब ये गर्म है। ये आप देखिए केक जो है एकदम परफेक्टली बेक होके रेडी हो गया है। अच्छा, और एक चीज़ मैं यहाँ पे बता रही हूँ, oven to oven very करता है। आ, मुझे माइक्रोवेव में थर्टी मिनट लगा है केक को बेक करने के लिए, आपको मे बी थर्टी फाइव मिनट भी लग सकता है, ट्वेंटी फाइव मिनट भी लग सकता है। तो ओवन टू ओवन टेम्परेचर थोड़ा सा उन्नीस बीस वेरी करता है, लेकिन जो स्टैंडर्ड या फिर जो एवरेज हम टाइम काउंट करते हैं वो होता है थर्टी मिनट। या फिर आप थर्टी मिनट या उसके पहले भी आप चाहो तो टूथपिक डाल के चेक कर सकते हो, अगर आपको कच्चा लगे तो पाँच पाँच मिनट और बढ़ा सकते हो। क्लियर है?